हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है यहाँ पे पार्ल वर्सेस प्रिटोरिया एंड ये खेला जाएगा एट बॉलैंड पार्क। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वेन्यू है, बहुत सारे इंटरेस्टिंग नंबर्स, जिस तरीके का पिच बिहेवियर है यहाँ पे बहुत अलग from other South African pitches. तो इंश्योर कि आप प्रीव्यू के एंड तक बने रहे क्योंकि बहुत सारे इंसाइट्स होंगे आपके लिए। तो चलते हैं straight to the preview for Paarl versus Pretoria. Start करते हैं with the win prediction. Paarl Royals obviously favourites to win this game, not क्योंकि होम टीम है बट क्योंकि जिस तरीके की बॉलिंग एंड बैटिंग अटैक है थोड़ी ज्यादा suited for these kind of conditions. 60% mini GLs and 40% SLs. Remember to play your small leagues on MyMaster11 App का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आपको होगी कमीशन में बहुत सारी सेविंग्स एंड जो मेरी फेवरेट 5 मेंबर लीग्स है वो भी है इसी ऐप पर। So don't forget to sign up right away. Exchange 22 picks at the end of the video in case वो तब तक लाइव हो जाएं। Join us at the rate fantasycricpro on Twitter and Telegram, दोनों के लिंक्स है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। And remember to like, comment, share and subscribe like always. Weather report की बात की जाए तो clear weather expected for this game. Last दोनों मैचेस रेन इफेक्टेड थी। पहला गेम पूरी तरीके से वॉश आउट, सेकंड गेम में डीएलएस की वजह से गेम थोड़ा जल्दी बंद हो गया था, बट ये वाले गेम में आई थिंक पूरा मुकाबला देखने को मिलना चाहिए, at least till the morning of the game radar totally clear था। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो जो पिचेस एट पार्ल थी इन साउथ अफ्रीका ट्वेंटी 2023, वहां पे थी सबसे स्लोएस्ट पिचेस, ज्यादा बाउंस नहीं था। यहाँ पे एक रिसेंटली ओडीआई भी हुआ था, वहां पे भी पिच काफी ट्रिकी थी। अख्तर एंड वॉशिंगटन सुंदर ने काफी अच्छी बॉलिंग वहां पे की थी। स्पिनर्स एंड बॉलर्स जिनके पास कटर्स हैं उन टाइप के बॉलर्स को यहाँ पे मजा आना चाहिए क्योंकि वेरिएशंस यहाँ पे काफी काम आएंगी। ग्राउंड डायमेंशंस कुछ खास यहाँ पे बड़े नहीं, 64 एंड 65 मीटर्स, बट क्योंकि पिच बहुत ही ज्यादा ट्रिकी है it does become very very difficult for batting. तो ये हुई पिच रिपोर्ट की बात। अब चलते हैं एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की तरफ। तो यहाँ पे भी start with Paarl Royals, Jos Buttler and Jason Roy, Wihan Lubbe जो एक ऑलराउंडर है, South African local player, left hand batter and right arm off spinner, Dane Vilas, David Miller, Fabian Allen एक new signing for them this year. इनकी जो हिटिंग एबिलिटी है प्लस स्पिन इनका काफी काम आएगा in these conditions. Andile Phehlukwayo, one between Evan Jones and Bjorn Fortuin. अब ये जो पिक होगी उससे आपको पता चल जाएगा कि क्या स्पिन फ्रेंडली है या क्या एक फ्लैट ट्रैक है, क्योंकि एवन जोन्स एक बैटिंग ऑलराउंडर है जो पेस बॉलिंग भी कर लेते हैं आके at the death, and Bjorn Fortuin तभी खिलाती है ये टीम जब ज्यादा स्पिन की उम्मीदें हों। तो ये एक आपके लिए एक बहुत बड़ा हिंट होगा between the slot. Obed McCoy वापस कटर्स के लिए जाने जाते हैं। लुंगी एनगीडी जो पहले एक डेथ स्पेशलिस्ट थे बट अब पावर प्ले में भी काफी गेम सुधर गया।
Shamsi left arm chinaman and then Pretoria Capitals Phil Salt and Will Jacks बहुत ही expansive and explosive opening pair, ये कंडीशंस चैलेंज करेंगे। Theunis de Bruyn, Rilee Rossouw, Kyle Verreynne, recent test series में भी कीपर थे साउथ अफ्रीका के। कॉर्बिन बॉश, इनका नाम काफी उभर के आया from the CPL Canada T twenty और डिटेल में बात करेंगे। Jimmy Neesham, Wayne Parnell, Adil Rashid, Migael Pretorius, Daryn Dupavillon या Ethan Bosch. Ethan Bosch probably इनके लीड पेसर होंगे तो इनका खेलना ज्यादा लाइकली, मे बी डुपविलॉन को खिलाया जाए in place of one of the Migael Pretorius या कॉर्बिन बॉश, बट मेरे हिसाब से आई थिंक ईथन बॉश के चांसेस थोड़े ज्यादा ब्राइट। तो ये हुई एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की बात। अब चलते हैं straight towards the Paarl Royals. Jos Buttler first innings में बहुत अच्छा रिकॉर्ड, सेकंड इनिंग्स में थोड़ा सा वहां तकलीफ हो सकती है। एंड पिच आप देखें तो ये ऐसी टाइप की पिच है कि कोई भी बैटर को सेट इन होने में समय लगेगा एंड कोई भी बैटर को यहाँ पे तकलीफें हो सकती है। एंड हमें ये भी पता है कि ऑफ लेट जॉस बटलर का फॉर्म एक बहुत बड़ा कंसर्न रहा है। एकदम क्लासी प्लेयर हैं, बट जैसा उनका वर्ल्ड कप था वो उनके स्टैंडर्ड के हिसाब से बिल्कुल नहीं था। अब लास्ट ईयर की बात की जाए तो वर्सेस प्रिटोरिया कैपिटल 3 मैचेस में 120 रन, अच्छा खासा strike rate, so good numbers in there. And at Paarl बात की जाए तो 7 मैचेस में 232 रन, 132 का स्ट्राइक रेट एंड 39 का एवरेज। तो ओवरऑल एक बहुत अच्छी पिक है अभी के लिए वहां पे क्रॉस इसलिए क्योंकि फॉर्म बहुत हेविली उनके अगेंस्ट है एंड ऐसी पिच पे to come back in form will be tricky. And आपके पास जो दूसरे विकेट कीपिंग चॉइस है फिल सॉल्ट, वाइल थोड़े ज्यादा एग्रेसिव है then Jos Buttler, of course क्योंकि फॉर्म उनके साथ है, कभी कभार आप कॉन्फिडेंस में वो शॉट्स खेल जाते हो। तो आई थिंक दोनों ऑप्शंस अच्छे हैं, but it will be a tricky pick, so we will take that call at the toss and after the lineups वो होंगे एट टेलीग्राम। जेसन रॉय की बात की जाए तो पिच इनके हिसाब की नहीं, फॉर्म इनके हिसाब की नहीं, Matchups इनके अच्छे नहीं, so it will be a big problem. Last year versus Pretoria Capitals 3 matches में सिर्फ 31 रन एंड 110 का स्ट्राइक रेट। एट पार्ल भी आप देखें इनका स्ट्राइक रेट 99 का, एवरेज सिर्फ 13 का। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है एंड इनके पास एक अवे स्पिनर है बिजॉन फोर्टीन। तो जैसे मैंने कहा अगर वो खेलते हैं आपको बहुत सारे साइंस मिल जाएंगे किस तरीके का गेम होगा एंड कौन से प्लेयर्स को छोड़ के आना है, इसलिए अभी के लिए जेसन रॉय भी मेरे टीम में जगह नहीं ढूंढ पाएंगे। विहान लवर आई थिंक ये एक बहुत अच्छी चॉइस बन सकते हैं क्योंकि इनकी जो ऑफ स्पिन है काफी काम आ सकती है वर्सेस प्रिटोरिया एंड अच्छे प्लेयर हैं पेस के भी अगर वो चैलेंज उनके सामने थ्रो किया जाए। एंड हमने देखा हुआ है कि स्पिन के सामने इनकी भी तकलीफें हैं, बट क्योंकि ऑफ स्पिन के साथ भी कंट्रीब्यूट करेंगे तो आई थिंक ठीक ठाक इनका हिसाब यहाँ बन सकता है। 9 मैचेस भी यहाँ खेल चुके हैं, 215 run, 144 strike rate and 27 average, एक ही विकेट लिया इन्होंने यहाँ पे।
विहान लवर, डेन विलास वापस ये एक ठीक ठाक चॉइस है। स्टार्ट हिटिंग पहले, पहले एक काफी टेक्निकली करेक्ट प्लेयर थे, बट हिटिंग पे भी काफी काम किया है इन्होंने off late. In the last year 2 matches versus Pretoria Capital सिर्फ 42 रन एंड 87 का strike rate, and at Paarl 16 matches 288 run 122 strike rate and 26 average. तो ठीक ठाक नंबर्स है, जीएल में बिल्कुल आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। डेविड मिलर आई थिंक काफी कन्विंसिंग ये pick in comparison to the others. वापस फॉर्म इनके लिए कंसर्न है, बट क्योंकि इन कंडीशंस को अच्छे से जानते हैं, maybe he will be able to strike in much better versus Pretoria Capitals. वापस नंबर्स यहाँ पे थोड़े से एवरेज है, 3 मैचेस में सिर्फ 70 रन एंड 120 का स्ट्राइक रेट। वैसे फिनिशिंग ऑर्डर में आते हैं, बट क्योंकि यहाँ पे आएंगे नंबर 5 पे, आई थिंक अपॉर्चुनिटीज थोड़ी बेटर हो सकती है इनके लिए। फेबियन एलन आई थिंक एक top pick in this condition, while Paarl वहां पे नहीं खेल चुके हैं नौ प्रिटोरिया कैपिटल्स के सामने, बट क्योंकि एक अमेजिंग फील्डर है, आपको बो-, बो-, कैच, अ, से, अ, कैचिंग भ-, बोनस पॉइंट्स देंगे, साथ साथ में बैटिंग के साथ आपको बाउंड्री पॉइंट्स की यहाँ पे आभार हो, हो सकती है, एंड साथ साथ में जो इनकी शार्प स्पिन बॉलिंग है यहाँ पे इनको मदद मिल सकती है, तो वो हिसाब से विकेट भी आपको मिल सकते हैं। तो आई थिंक फेबियन एलन एक top pick in this conditions. Andile Phehlukwayo पहले बॉलिंग करते हैं तो मे बी थोड़े ज्यादा यूजफुल हो, एज फिर डेथ में इनके मौके आएंगे, एंड इनके पास वो कटर्स एंड वेरिएशंस हैं जो यहाँ पे बिल्कुल काम आ सकते हैं। Versus Pretoria Capitals 2 matches 17 run and 2 wicket, so down the order आके कुछ रन्स भी आपको करके दे सकते हैं। At Paarl in 3 matches 84 run and 2 wickets, तो ठीक ठाक नंबर्स यहाँ पे एंडेल पेप्लोक्वायो के पहले बॉलिंग में बिल्कुल कंसिडर करूंगा। एवन जोन्स अगर खेलते हैं, एक ठीक ठाक प्लेयर है, हैवी बॉल डालते हैं एंड बैटिंग के साथ भी बड़े हिट्स आके मार सकते हैं। Last year versus Pretoria Capitals 2 wickets ले चुके हैं and at Paarl 5 matches 30 run and 8 wickets, तो good numbers for Evan Jones, definitely worth considering, specially bowling first. Bjorn Fortuin, बहुत इनके बारे में बात कर चुका हूं मैं ऑलरेडी, एंड ऐसे कंडीशन में, कंडीशंस में बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव। सिर्फ एक ही इनके साथ कंसर्न है, आपने अगर केशव महाराज की बॉलिंग देखी हो, थोड़े से डिफेंसिव लाइन एंड लेंथ डालते हैं, ज्यादातर रन्स बचाने की कोशिश होती है। एक सिमिलर टाइप के बॉलर यही है, तो वो एक प्रॉब्लम हो सकता है कि हो सकता है कि ये, ये 15-20 रन देके अपना स्पेल क्लोज कर दें, इकोनॉमी के आपको बोनस पॉइंट्स मिल जाएंगे, मे बी विकेट ना मिले, so that will always be a risk with him. इसलिए सेकंड इनिंग्स में इन्हें ज्यादा प्रेफर करता हूँ, बट क्योंकि ये पिच काफी ट्रिकी है एंड सामने ऐसे बैटर्स हैं जो स्पिन के सामने स्ट्रगल करते हैं, तो आई थिंक फर्स्ट इनिंग्स में भी ड्रॉप करना थोड़ा सा रिस्की इन्हें हो सकता है। बिजॉन फोर्टेन, लुंगी एनगीडी वापस एक टॉप पिक, क्योंकि इनके पास वो कटर्स भी है एंड पावर प्ले में वो बॉलिंग की भी प्रावेस है, तो आई थिंक एक बहुत ही अच्छा option versus Pretoria Capitals, 3 matches 3 wickets and at Paarl 9 matches 10 wickets, so very good record here. And of course क्योंकि साउथ अफ्रीकन इंटरनेशनल है, हम पूरे ओवर्स इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
ओबेड मैकॉय एक डेथ बॉलर यहाँ पे एंड पिच वाइल इनको सूट करेगी। रिसेंटली इनका फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है एंड डिपेंडिंग कि अगर ये फोर्थ बॉलर है, फिफ्थ बॉलर है, सिक्स बॉलर है, वो हिसाब से we'll have to take a call कि क्या इन्हें पिक किया जाए या नहीं। बट बॉलिंग फर्स्ट ऑब्वियसली इनकी जो डेथ वैल्यू है ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। Tabraiz Shamsi attacking left arm chinaman, second first innings में इनका रिकॉर्ड सरप्राइजिंगली ज्यादा बेहतर रहा है। वाइल हमने देखा है इनकी बॉलिंग थोड़े थोड़े से इरेटिक हो सकते हैं ये, बट एक्स फैक्टर है क्योंकि जितना ये बॉल टर्न करते हैं विकेट्स इन्हें मिल सकते हैं। And at versus Pretoria Capitals 2 matches में इनके पास 3 विकेट्स है, एट पार्ल 17 मैचेस 23 विकेट्स, तो बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड एंड डेफिनेटली अभी के लिए टीम में रहेंगे एज इनके Matchups भी काफी अच्छे हैं। तो ये हुई बात सारे players from Paarl Royals. Remember to sign up on MyMaster11 and Exchange22, दोनों ऐप्स पे नो जीएसटी एंड Exchange22 पे नो टीडीएस। ऐप के लिंक्स है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, हमारा Refer Code है FCP, so don't forget to sign up. अब चलते हैं pretoria capitals की तरफ। सो pretoria capitals की बात की जाए, Phil Salt right hand batter and wicket keeper, बहुत ही अटैकिंग प्लेयर है यहाँ अप टॉप, बट पिच यहाँ पे इन्हें सूट नहीं करेगी। एंड हमने देखा है इनके साथ कि जब थोड़े से ट्रिकी कंडीशंस होते हैं, क्योंकि इनका रिस्क मीटर काफी हाई है, प्रॉब्लम वही हो जाती है कि कभी-कभार जल्दी अपना विकेट दे जाते हैं। अब इनके साथ प्लस पॉइंट क्या होगी कि अगर काइल वेरेना ग्लव्स नहीं उठाते तो यहाँ पे फिल सॉल्ट के मौके बढ़ जाएंगे even with the gloves, and form इनके साथ है तो I think एक ठीक ठाक पिक ये बन सकते हैं। Obviously Jos Buttler and Phil Salt दोनों very good choices, so based on the conditions हम एक final pick after the toss कर लेंगे। Will Jacks obviously क्योंकि इनके साथ बॉलिंग वैल्यू भी है एंड ऑफ स्पिनर्स इनके यहाँ पे काम आएंगे ऑन the pitch, साथ साथ में अगर इन्होंने आपको 15-20 रन भी करके दे दिए तो फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से it be a good deal. आप देख रहे हो versus Paarl Royals last year एक मैच खेला था इन्होंने, रन सिर्फ 4 मारे थे बट 2 विकेट्स ले लिए, तो आई थिंक फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से will be a difficult player for you to leave, even if जल्दी आउट हो जाते हैं विद द बैट बॉल या फील्ड में कुछ काम आपको करके दे सकते हैं। तो उन्नीस डिब्रून की बात की जाए तो opening as well as middle order batter, जहां पे भी आप इन्हें स्लॉट करिए वहां पे बैटिंग कर सकते हैं। अब वाइल्ड प्रॉब्लम इनकी Stats भी है, साथ साथ में ऐसी टाइप की पिच में भी उन्हें उतनी ना सूट करे। इनके साथ अच्छी बात क्या है कि स्टार्टिंग में अपना समय लेके खेलते हैं, तो वो हिसाब से फैंटेसी वैल्यू इनकी ठीक ठाक हो सकती है एंड इनके नंबर्स भी अच्छे हैं। Versus Paarl Royals last year 3 matches 112 run and 147 का strike rate, and at Paarl 6 matches 312 run 131 का strike rate and obviously averages above 50। But problem क्या है कि रिसेंट फॉर्म इनके पास कुछ है ही नहीं, एज ये जो लास्ट खेले थे वो तभी खेले थे, उसके अलावा सिर्फ क्लब मैचेस ही खेले इन्होंने, तो इस लेवल पे वापस बहुत समय बाद आ रहे हैं, तो क्या आपको वो रिस्क लेना है उन पे, that will be the big question. Definitely a decent player to try and grand leagues.
रायली रस्सो अभी के लिए मेरे टीम में नहीं रहेंगे एज अवे स्पिन के सामने इनकी तकलीफें काफी है। वेल सामने एक ऑफ स्पिनर नहीं है बट जो चाइना मैन है इन शामजी वो बॉल टेक अवे करेंगे इनसे। And versus Paarl Royals 3 matches 88 runs and more concerning than that at Paarl 5 matches में सिर्फ 39 रन्स, क्योंकि इस टाइप की पिच इन्हें बिल्कुल भी सूट नहीं करेगी। इनका जो नेचुरल स्टाइल ऑफ बैटिंग है that is quite aggressive and that might not suit ऐसा टाइप का पिच, क्योंकि यहाँ पे आपको थोड़ा अपना समय लेना पड़ेगा at the start. Kyle Verreynne obviously इन्होंने डोमेस्टिक लेवल पे बहुत अच्छा किया है, बट हमने देखा है इन इंटरनेशनल गेम्स की इन्होंने अब तक वो जो इनकी हाइप है उस पे मैचअप नहीं किया है एंड रैम शॉट्स के लिए जाने जाते हैं बिहाइंड द कीपर एंड काफी अच्छा खेलते हैं वो, बट I don't know कि जब आपके पास दूसरे ऐसे कीपिंग ऑप्शंस है क्या आप इनके साथ जाओगे, specially in the first game. So 1 match 11 runs and at Paarl 4 innings 49 runs and 125 का strike rate. So nothing to talk home about currently with Kyle Verreynne. Corbin Bosch, if he is the fifth और सिक्स bowler of this team, अगर हमें पता है कि 2-3 ओवर्स करके देंगे एंड बैटिंग के साथ वैल्यू इनकी अच्छी है तो डेफिनेटली तब उन्हें पिक किया जा सकता है। एट पार्ल 9 मैचेस 75 रन 80 का स्ट्राइक रेट 8 का एवरेज, तो आई थिंक ठीक ठाक नंबर्स इनके यहाँ पे, but obviously nothing to talk home about, क्योंकि आप देख सकते हो कि यहाँ पे इनका जो एवरेज है below 10 with. Next player आप Jimmy Neesham, left hand batter and right arm medium bowler, ठीक ठाक फिनिशर हैं, डाउन द ऑर्डर कुछ बड़े हिट्स मार सकते हैं एंड जब बॉल इनके अंदर टर्न हो रही है एंड मे बी ये medium pace right arm fast medium face कर रहे हैं तो वहां पे हमने देखा कि अच्छे खासे फिनिशेस दे सकते हैं। Versus Paarl Royals 3 matches 47 run 142 की स्ट्राइक रेट एंड 5 विकेट्स, तो पहले बॉलिंग करते हुए थोड़े ज्यादा इफेक्टिव हो जाएंगे ये। And at Paarl in T twenties 1 match 21 run, so nothing to talk home about there, but versus Paarl Royals इन्होंने अच्छा खासा काम किया है। If fifth या सिक्स बॉलर रहेंगे तो डेफिनेटली टीम में जगह इनकी बन सकती है। एथिन बॉश एक ठीक ठाक प्लेयर, लास्ट ईयर इनके Matchups काफी अच्छे थे versus Paarl Royals batters and ये आप देख सकते हो with the data in 3 matches 27 run भी मारे हैं एंड 4 विकेट्स भी लिए हैं। At Paarl 2 matches 2 wickets and 22 run, so एक ठीक ठाक ऑप्शन यहाँ पे, एक हैवी बॉल डालते हैं and one of the upcoming players in the South African domestic circuit, so definitely worth trying. Migael Pretorius, इनका डोमेस्टिक फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, 52 विद अ बैट एवरेज किया इन्होंने in first class games of late and with the ball तो हम इनकी वैल्यू ऑलरेडी जानते हैं, सीपीएल में देख चुके हैं फॉर जमाइका तालोवास कैसे आके डेथ में चेंज अप्स के साथ विकेट्स ले जाते हैं। लास्ट ईयर इन्होंने पूरे ओवर्स नहीं किए, फिर भी आप देख सकते हो versus Paarl Royals 2 matches 3 wickets and at Paarl 2 matches 3 wickets. So obviously a good player here, definitely आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। Wayne Parnell all phase pace bowler and एक टाइम पे बड़ी हिटिंग भी कर लेते थे down the order. Last year एक भी नहीं विकेट मिला था इन्हें versus Paarl Royals at Paarl 5 matches 8 wickets, definitely एक ठीक ठाक चॉइस है। बट अगर हमें लग रहा है कि Eathan Bosch and Migael Pretorius ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी इनका रोल वहां पे कम हो सकता है। फ्लैटर पिचेस पे थोड़े से प्रिडिक्टेबल हैं, एज अब उनका वो पेस जितना था पहले अब उतना नहीं रहा, तो वाइड यॉर्कर है इनका एक ऑप्शन, दूसरा है स्लो बॉल। अब अगर वो पिच पे उस उन्हें हेल्प नहीं मिली उस तरीके से बो, की बॉलिंग से, तो फिर काफी ये रन्स खाते हैं उन दिनों पर। Adil Rashid obviously a top choice in the World Cup भी काफी इंप्रेसिव थे ये, कंट्रोल इनका अच्छा है, बट प्रॉब्लम क्या है कि कभी-कभार ये शॉर्ट पिच कर लेते हैं बॉल को एंड अगर फ्लैट कंडीशंस है तो वहां पे मार खा जाते हैं। इस पिच पे इन्हें मदद मिलनी चाहिए। While risk meters high, fantasy value opportunity meters also quite high. Matchups काफी अच्छे हैं इनके and first and second innings दोनों में एक ठीक ठाक चॉइस है वर्सेस पार्ल रॉयल्स, 5 विकेट ले चुके हैं in 3 games. Finally Daryn Dupavillon, right arm fast bowler and form इनके साथ ठीक ठाक रहा है, एक एक्स फैक्टर प्लेयर है ये, काफी ज्यादा पेस है इनके पास एंड वो हिसाब से विकेट्स निकाल के दे सकते हैं आपको एट the death and जो भी फेज में बॉलिंग करें within the power play. Although accuracy इनके साथ एक कंसर्न है, हम देखते हैं बहुत बार ये स्लाइड डाउन कर जाते हैं, बहुत सारे वाइड्स ये डाल लेते हैं, so will be a problem. I don't think first 11 में ये स्टार्ट करेंगे, बट अगर करें तो जीएल में आप इन्हें बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। तो ये हुए दोनों टीम्स की बात। अब चलते हैं Matchups की तरफ। Jos Buttler versus Adil Rashid, 58 और 44, 2 विकेट्स एंड यहाँ पे इंडिकेटर है येलो क्योंकि एक ठीक ठाक मैचअप है। Strike rate like you can see is in the favour of Jos Buttler. Jason Roy versus Eathan Bosch, 2 wickets and strike rate काफी खराब, definitely a matchup to watch out for. Rossouw versus Shamsi, 9 of 14, again strike rate काफी खराब है यहाँ पे, सिर्फ 64 का। अभी के लिए टीम में भी इन्हें जगह नहीं मिल रही मेरी। Theunis de Bruyn versus Bjorn Fortuin, 36 of 33 and एक विकेट यहाँ पे। So of course a very interesting matchup to watch out for. तो जब आप अपने जीएल टीम्स बना रहे हो डेफिनेटली इन Matchups को वापस देखिएगा। अब बनाते हैं हमारी आज की fantasy. So we start with the keeping section. यहाँ पे दो amazing options in Jos Buttler and Phil Salt. हम ये फिल इन द ब्लैंक्स बाद में करेंगे, स्टार्ट करेंगे विद द बैटिंग सेक्शन. यहाँ पे आपके पास Jason Roy, David Miller and Rilee Rossouw. मैं जा रहा हूँ with David Miller, most experience in the conditions and अगर तीनों में से कोई भी थोड़ा संभल के यहाँ पे खेल लेगा, I think David Miller will be that choice for me. तो अभी के लिए मैं जा रहा हूँ उनके साथ। ट्यूनिस डिब्रून एक ठीक ठाक चॉइस है, same for Jason Roy. Allrounders की बात की जाए तो Will Jacks, Jimmy Neesham दोनों को डेफिनेटली पिक करूंगा and same for Fabian Allen. तीनों एकदम straight forward choices. Jimmy Neesham specially when bowling first, same for Andile Phehlukwayo when he is bowling first, Wihan Lubbe if batting first and bowling second. Evan Jones अगर टीम के फिफ्थ या सिक्स बॉलर है तो पहले बॉलिंग में इन्हें पिक करूंगा। We come to the bowling section. Adil Rashid, Lungi Ngidi, Tabraiz Shamsi, all very straightforward choices. अब वेन पार्नेल का जो रोल है, अगर हमें कुछ पता चल जाता है उनके कैप्टन इंटरव्यू से तो वो हिसाब से उन पे मैं कॉल लूंगा वहां पे। बजॉन 14 डेफिनेटली इस टीम में रहेंगे।
तो ये मेरे स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स हैं फॉर दिस गेम। डेफिनेटली ये जो सारे पिक्स हैं मेरी टीम में रहेंगे। कीपिंग की बात की जाए तो मुझे लग रहा है कि क्योंकि यहाँ पे कीपिंग वैल्यू जॉस बटलर से डेफिनेटली मिलेगी हमें, वो होंगे मेरे पहले pick with Phil Salt. I know कि काइल वेरेना भी मे बी ग्लव्स वहां पे उठा ले, तो वाइल फॉर्म फिल सॉल्ट के साथ है, अगर आपको कोई भी पिच पे रिस्क ले सकते हो उनके साथ उनके साथ तो वो होगा यही पिच पे, क्योंकि ये पिच काफी स्लो है। अब चलते हैं बाकी के पिक्स की तरफ। तो यहाँ पे I am quite tempted currently to go with Wiaan Lubber, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि उनसे कुछ ओवर्स भी हमें मिल जाएंगे एंड अभी के लिए वो रहेंगे मेरे साइड में। एंड विद द बॉल क्यों एक इन्हें आप सेफ्टी पिक कह सकते हो, बट क्योंकि कैप्टन ऑफ द टीम है तो लाइकली है कि अपने आप को इंपॉर्टेंट प्रेशर सिचुएशंस में डालेंगे, इसलिए अभी के लिए मैं जा रहा हूँ विद वेन पार्नेल, बट ये मैं चेंज कर सकता हूँ post the toss, Phil Salt के साथ भी इनको स्विच किया जा सकता है। तो ये हुई मेरी बेस टीम की बात। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो obviously Will Jacks is a top choice, क्योंकि ओपनिंग द बैटिंग तो जो बेस्ट बैटिंग कंडीशंस है वो उन्हें ही मिलेंगी, एंड विद द बॉल कुछ handy overs of off spin. And while vice captain की बात की जाए तो I think whichever spinner यहाँ पे सेकंड बॉलिंग करते हैं, आई थिंक काफी अच्छे ऑप्शंस उनको मिल जाएंगे। तो आइदर आदिल रशीद और बजॉन फोर्टेन और तबरेज शामजी। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे आदिल रशीद के साथ जा रहा हूँ। This is subject to change post the toss. तो ये हुई फैंटेसी टीम की बात। अब चलते हैं जीएल ऑप्शंस की तरफ। तो Grand League Options की बात की जाए, low select dark horse picks Wiaan Lubber, already आपको बता चुका हूं क्यों, एवन जोन्स और Eathan Bosch when bowling first because of the death bowling value, and Bjorn Fortuin while bowling second. High select dropless bomb Jason Roy and Rilee Rossouw, क्योंकि उनका जो बैटिंग का नेचर है वो यहाँ पे मे बी सूट ना करे। Grand League captaincy vice captaincy choices, batting first bowling second Adil Rashid and Shamsi, batting second bowling first Neesham and Ngidi, and दोनों सिचुएशंस में Will Jacks and Jos Buttler. While Jos Buttler का फॉर्म उनके साथ नहीं है, जैसे मैंने कहा जिस तरीके का इनका प्ले है वो ऐसे पिच को सूट करना चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग में अपना समय लेके खेलते हैं, वाइल जो उनके अराउंड बैटर्स हैं वो मे बी सेम अप्रोच ना ले, तो वो हिसाब से एक एंकरिंग रोल आप इनसे देख सकते हो। अगर थर्टी फोर्टी रन भी इन्होंने मार दिए एंड दो कैचेस ले लिए तो वहां पे आपका काम बन जाएगा। So that is all for today. Thank you so much for tuning in. Remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. जो भी फाइनल टीम्स है, अपडेट्स है, सब कुछ आपको वहीं पे मिलेंगे। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and just for fun remember to predict in the comments आपको क्या लगता है कितने रन मारेंगे Rilee Rossouw. Thank you so much for all your support.